कौन ब्रह्मा का पिता है, कौन विष्णु की मां, शंकर का दादा कौन है, हमको दे बता। ये जानने के लिए कृपया सुनिए Jagat Guru Tatvdarshi Sant Rampal ji Maharaj के अमृत वचन, सर्व पवित्र धर्मों के पवित्र शास्त्रों के आधार पर।
अब जिसके कांटे से निकल रहे वो क्यों कर कहीं सिंपल मैन है। तो उस व्यक्ति को पहुंचा वहां पर ब्राह्मण, जब वो और भक्त बैठे बतला रहे थे, भगवान आए जब सत्संग का आयोजन था उनके साथ दूसरे साथ ही बाहर मैदान में, तो उस ब्राह्मण का कुछ दिल डटिया, अगर जब ये सारे भगत कह रहे हैं तो कुछ बात बनेगी। तो परमात्मा के आशीर्वाद मात्र से परमात्मा ने कहा भाई अपने सारे बच्चों को ले आ। उसने सारा दुख बताया, उनको दीक्षा दिला। तो उसने सोचा पहले अपने लड़कों को ले चलता हूँ, क्योंकि इज्जत और बेइज्जती हमारे साथ लटक रही है। घर में कह रहे टूट रहा, दोनों लड़कों को ले आया। परमात्मा ने दीक्षा दी, बेटा भक्ति करोगे ना जब बात बनेगी। केवल आशीर्वाद से भी सुख दे देते, लेकिन वो तो एक का दुख टूट टला, आगे जीवन में पता नहीं कितने दुख है आपके। परमात्मा ने नाम दिया, दोनों बच्चे ऐसे स्वस्थ हो गए जैसे कभी दुख था ही नहीं। अपने आप उठ के गए, उन्हें लिया था बैठा बैठा के, तो उनको एकदम खुशी की लहर आ गई। फिर अपनी बेटियों को, पत्नी को, सबको नाम दिलाया। परमात्मा के आशीर्वाद से सब ठीक हो गए, स्वस्थ हो गए कुछ ही दिनों में। और फिर घर का काम भी उसका बहुत अच्छा चलने लगा। अब वो जहाँ भी जिसने मिला है उसी को कहे कि भगवान आए हैं, चलो वहां पर परमात्मा आ रहे हैं जुलाहों की कॉलोनी में, भगवान उतर रहे हैं, पर उसकी कौन सुने ब्राह्मण। तो पुण्यात्माओं, एक समय एक सर्वानंद नाम के ब्राह्मण थे और उसने चारों वेदों, अठारह पुराणों, गीता, इन सभी को कंठस्थ याद कर रखा था। और उसने अपने वक्त के सभी ब्राह्मणों को, सभी विद्वानों को शास्त्रार्थ में पराजित कर दिया। तो उसके मन में एक धारणा आई कि मैं अपना नाम सर्वानंद की जगह सर्वाजीत रखवाऊंगा, अपनी मां से कहता हूं।
उसने सभी को हरा दिया। उधर से वो ये विचार कर रहा था। दूसरी ओर क्या हुआ कि उसकी माता, जो सर्वानंद की माता जी थी, उसका नाम शारदा था, ब्राह्मणी, और वो भी ऐसे ही अपने प्रारब्ध के कर्म को भोग रही थी। अब ब्राह्मण होने के नाते, और अब उसका पिता, उसका पुत्र विद्वान, जिसने सबको, सब विद्वानों को पराजित कर दिया, अपने पुत्र से भी सारे जंतर मंत्र, जो भी गायत्री मंत्र वगैरह अनुष्ठान बताए बेटे ने, वो भी कर लिए। और भी जिसने भी जहां कोई महापुरुष संत तपस्वी बताया वहां भी चली गई, लेकिन उसको कोई राहत नहीं मिली। बहुत बुरी बेचैनी रहे, ना भूख लगे, चारपाई पकड़ रखी, अस्थि पिंजर शेष दिखाई दे। कुदरती एक परमात्मा की शिष्या, एक बहन ब्राह्मणी, एक बहन चली गई, ब्राह्मणी नहीं वैसे एक बहन चली गई किसी कामवश अन्य जाति की, श्रवण जाति की। तो उसने पूछा कि शारदा कुशल है? उसने चारपाई पे पड़ी पड़ी ने देखा और कहा, बहन कहाँ कुशल हूँ, अंतिम सांस गिन रही हूँ, बहुत परेशान हूँ, काफी वर्षों से असाध्य रोग से पीड़ित हूँ। वो परमात्मा की शिष्या लड़की कहने लगी कि बहन कहीं दिखाया नहीं आपने? कि सभी डॉक्टर दिखा लिए, वैद्यों से चेक करा लिया और कोई साधु संत आसपास नहीं छोड़ा। सभी ने कह दिया कि तेरे प्रारब्ध का कष्ट है, तेने भोगना ही पड़ेगा। तो उस बहन ने कहा कि यदि आप बुरा ना मानो तो मैं बताऊं, एक महापुरुष आ रहे हैं। वो कहने लगी, बोलो कौन है? कि मेरे गुरुजी से दीक्षा ले लो, मैं भी पहले बहुत परेशान थी, आपसे भी बुरी हालत थी मेरी, मेरी मेरी नहीं मेरे बच्चों की भी स्थिति थी, मेरे पति को भी तकलीफ थी, प्रेत बाधा थी और मुझे असाध्य रोग था। उस गुरुजी से दीक्षा लेते ही और हम कति स्वस्थ हो गए। दो वर्ष हो गए हम अपना जीवन जी रहे हैं, अपनी नींद सोते हैं, अपनी नींद उठते हैं। तो बैठ गई शारदा कि भाई आज कुछ आशा की चिंगारी नजर आ रही है। तो उसने पूछा, कौन है आपके गुरुजी, मुझे बताओ। तो उस बहन ने बताया कि कबीर नाम है उनका और जुल्हा कॉलोनी में रहते हैं। कहने लगी, वे मैं तो जुल्हा धानक है, वो कहाँ जुल्हा है, धानक है। उल्टी है लेट गई नो की नो चार पाई पे, नहीं हम ब्राह्मण और वो एक धानक, इज्जत का नाश हो जा, मैं नाम नहीं लूं।
तो उस बहन ने बहुत कहा कि देखो हमने ज्ञान सुना उस परमेश्वर का, आज आप ब्राह्मणी हो और मृत्यु के बाद आप अन्य जाति में भी तो जन्म ले सकते हो, आप पशु योनि में भी तो जाओगे, तब कहाँ जाएगी या जाति तेरी। तो कहने लगी बहन तू जा, बस फालतू बात ना करे, इससे अच्छा तो मौत आ जा वो अच्छा है। तो पुण्यात्मा परमात्मा कहते हैं राज तजना सहज है, सहज तरिया का ने, और मान बढ़ाई ईर्षा, ये दुर्लभ तजना है। वह चली गई। कुछ दिनों के बाद वो ब्राह्मण जो परमात्मा की शरण में आके स्वस्थ हुआ था, पुण्यात्माओं आप तो बालक हो, दास उस भगवान से परिचित है, आपके लिए जो परमात्मा भटक रहा है ना, आप तो एक अबोध बालक की तरह जिधर मुंह हो गया उधर चल पड़ते हो, और वो पिता माता पिता पीछे पीछे भाग गया करें खड्डे में गिरेगा यू, उठा लूं भाग कर बालक को। आज आप इतने बच्चे हो इस भगवान के मार्ग में और इस अपने अध्यात्म मार्ग के अंदर। कबीर साहब कहते हैं मैं रोवत हूँ सृष्टि को और यह सृष्टि रोवे मोहे। गरीब दास जी कह रहे हैं परमात्मा से परिचित ज्ञान के आधार से भगवान की वाणी बता रहे महिमा। गरीब दास इस वियोग को समझ नहीं सकता कोई। सो छल छिद्र मैं करूं अपने जन के काज। जिस प्यारी आत्मा को शरण में लेना है ना, ना जाने के कारण बनाओगा उसके लिए। तो वो ब्राह्मण चला गया कि वो निकटतम नाती भी था उनका। पहले दूर देश से आना जाना महीने महीने होता था, छह छह महीनों में दो दो एक एक वर्ष बीत जाता था रिश्तेदारियों में आने जाने में। तो वो ब्राह्मण उसी काशी शहर के आसपास कोई गांव था उसका रहने वाला था, और शारदा बनारस में काशी में रहा करती थी। तो एक दिन वो किसी कामवश शहर में आया था, तो उसने सोचा चल रिश्तेदार के घर चलते हैं। जब वहां पहुंचा तो शारदा घर अपने उसी तरह उसी स्थिति में थी। राम रमी करी, नमस्कार हुआ, कुशल मंगल पूछा। तो शारदा ने अपना सारा दुखड़ा रोया कि मैं बहुत दुखी हूँ, बहुत बुरा हाल है मेरा, मैं तो अंतिम सांस गिन रही हूँ। तब उस ब्राह्मण ने कहा कि आप हमारे गुरुजी से दीक्षा ले लो, आप स्वस्थ हो जाओगे। और मेरी हालत का आपको पता ही है, क्या स्थिति थी मेरी। हाँ, आपकी तो बहुत बुरा हाल था, सारा परिवार दुखी था।
और आप कैसे स्वस्थ हुए कि हम उस परमात्मा आए हैं पृथ्वी पर, शारदा तेरा यकीन होइयो चाहे ना होइयो। और हमारी जो दुर्दशा थी देखने जोगी थी, रिश्तेदार भी नफरत करने लग गए थे, और उनकी कृपा से आज सारे बच्चे स्वस्थ हैं और हम स्वस्थ हैं। चार वर्ष हो गए मैंने उनसे उपदेश लिए नहीं। मेरा तो बुरा ऐसा ऐसा दुखी शायद पृथ्वी पर कोई प्राणी नहीं होगा जैसा मैं था। मेरे से रिश्तेदार भी नफरत करने लगे थे कि अब यू आ गया घर पे, कुछ पैसे मांगने आया होगा। तो ऐसी दशा होगी थी मेरी। और अब वो रिश्तेदार मुझसे उधारे ले जाते हैं। तो शारदा ने सोची, हे भगवान बड़ी दया करी, देख यू तो ब्राह्मण है, इसने तो गुरु कोई बढ़िया बना रखा होगा, ऊंच जाति का ब्राह्मण ही बना रखा होगा। तो फिर बैठ गई चारपाई पे। तो उसने कहा कि फिर ठीक है, बताओ मुझे आपका गुरुजी कौन है, क्या नाम है उनका, कहाँ रहते हैं? मेरे पूज्य गुरुदेव जी का नाम है कबीर। उसके वो फिर अक्सर खटक गया, कबीर वो धानक वो नीरू का? कहाँ? वो ब्राह्मण बोला कहाँ वही है, यस। तो शारदा बोली तेरी शर्म भाजगी, इतनी इज्जत का नाश कर दिया, ब्राह्मण होकर धानक गुरु बना लिया, डूब के मर जा की ये छत्तीस लागी सुनानी। तब अब उस पंडित जी ने कहा कि मिश्रानी बात सुन ले, यह शिक्षा मेरे देने की जरूरत नहीं, मैंने देख लिया ये ब्राह्मण जब कित गए थे, जब मेरी दुर्गति हो रही थी, चोरने भी ना दे थे, अंतिम सांस गिनू था, बुरा हाल हो रहा था। और ठीक है तेरा ना समझ में आती तो गुरु जी के बारे में फालतू मत बोलिए, उठ कर चल पड़े। अब ये बात उसका घर कर गई कि सचमुच ये तो घना बुरा हाल था इनका शारदा के, और इनका जीवन इतना सुखी हो गया। अब वो सोचन पर विवश हुई, तो वो काफी देर सोचती रही कि ये क्या बनी, अरे यह काल ने तो ऐसे ऐसे बना रखे हैं किले जाति के, ऊंच नीच के, काल ने तो इतना जबरदस्त जाल फैला रखा पुण्यात्मा, परमात्मा बिना यो टूटे नहीं। अब आप देख रहे हो परमात्मा ने सबसे पहले यह बीमारी काटी कि अब आप देख रहे हो कोई छुआछात नहीं, ऐसी दया करी ना। तो एक बाड़िया और थी अपने ही समाज में थी, हिंदुआएं में थी, और तो देखी जाओ बाद की देखो दूसरे मजहबों ते, तो यह समाप्त करी। और उस समय ये एक जबरदस्त किला बना रखा था जाति का।
अब क्या हुआ, परमात्मा कच्चा काम नहीं छोड़ते। जो जन मेरी शरण है ताका हूं मैं दास, और गेल गेल लाग गया फिर जब तक धरती आकाश। अब क्या किया मालिक ने, जिस मोहल्ले में वो शारदा रहा करती थी उसी में परमात्मा का एक भक्त रहता था थोड़ी सी दूरी पे, और उसने प्रार्थना की, प्रभु हमारे दास के घर सत्संग कर दो, वहां आसपास के भक्तों को भी पता चलेगा और आपका ज्ञान सुनेंगे, हो सकता है किसी के और भाग जाग जा। परमात्मा ने ठीक कहा कि ठीक है बेटा, रात्रि में सत्संग करेंगे, दिन में अपना काम करो पेट के लिए, रात तो अपनी है, आ जाया करो, चलूंगा मैं तुम्हारे वहां। तो उस बहन ने जो सत्संग करवा रही थी भगवान का, आसपास के सभी जगह निमंत्रण भेजा कि आज हमारे गुरुजी आवेंगे और नाम ले लियो, सत्संग सुनियो पहले, आज ने आपने आज तक ऐसा ज्ञान नहीं सुना होगा, आप देखियो हमारे गुरुजी का सत्संग सुनना। तो ऐसे आपस में आ ही जाते हैं, बुलावा देने से मोहल्ले के लोग, बहन बेटियां इकट्ठी हो जाती हैं। तो उसने शारदा को भी आमंत्रित कर दिया मोहल्ले में होने के नाते। तो शारदा ने पूछा, आपके गुरुजी कौन हैं? कि मेरे गुरुजी हैं कबीर साहब, भगवान कबीर। कौन से कबीर? वो धानक। वो शारदा ने कहा कि हाँ वो धानक, आप कुछ भी कहो वो परमात्मा है। अब शारदा ने के स्कीम बनाई कि भी ऐसे जाऊंगी तो बात बिगड़ेगी, लोग हंसी करेंगे। एक, एक ब्राह्मणी होकर धानक से दीक्षा लेने चल पड़ी और उधर से दुखी दुख का पहाड़ टूट रहा। तो उसने अपने ही मन में एक ऐसा विचार किया कि मैं जाऊंगी जरूर, सुना है कि आशीर्वाद लेने मात्र से सुख भी हो जाता है, यदि मैं सुखी होगी, मेरा यो दुख दूर हो गया उनके आशीर्वाद से, मैं वहीं चरण पकड़ लूंगी, फिर कभी नहीं लोक लाज करूं। अब परमात्मा कहते करा करावे साइया, मन में लहर उठा, दादू सदर जीव के वो आप बगल हो जा। तो पहले रात्रि का समय था, पहले एक जोत जलाया करते देसी घी की, वही तो हवन का काम कराया करती और वही रोशनी का वहां चांदना उसी से बनाया करते थे। एक जोत जला रखी देसी घी की, उससे आंगन में थोड़ा सा टमटमाती सी रोशनी थी। अब सभी बहन भाई आ रहे थे, एक साइड बहन बैठ रही थी, एक साइड भक्त बैठ रहे थे, बीच में रास्ता था, सामने भगवान बैठे थे आसन पर। अब शारदा आई, मुंह पर घूंघट काट के उसने ये सोचा था कि ऐसा घूंघट काट के औरतों में जाकर बैठ जाऊंगी, प्रणाम कर जैसे वो क्रिया करेंगे और मुझे कोई पहचानेगा नहीं। अब जो ही सभी बहन आ रही थी, भगवान के चरण ले रही थी और बैठती जा रही थी। अब वो आगी शारदा भी मुंह ढके आवत थी, परमात्मा के चरण छुए, मालिक ने सिर पर हाथ रखा और कहा, सर्वानंद की माँ ब्राह्मणी पंडितानी, आज धानक के पास कैसे आना हो गया तेरा? और परमात्मा ने हाथ रख के उठाया भी नहीं था, उसका सारा रोग, जो कष्ट था, जो संकट था, वो कति स्वस्थ होगी, जैसे दुख कदे था ही नहीं। और ऊपर से परमात्मा ने कहा कि कहा कैसे आगे सर्वानंद की माँ तू, एक दानक से क्या कहेंगे तेरे को, जो पंडित लोग जात से घेरेंगे। चरण पकड़ दिए उसी समय और फेंक दिया घूंघट उठा के, हे भगवान माफ करना मुझ दुष्टा को, मैं घनी नीच थी, आपके बारे में बहुत कुछ सोचा, आप तो सचमुच भगवान। खड़ी होगी सब न बतावे कि मेरा इतना दुख था, मेरा इतना कष्ट था, मैंने बहुत कुछ अच्छी मंदी भी कही है, तो भगवान पड़े हैं। फिर बैठ गई, सत्संग सुना, परमात्मा ने सृष्टि रचना सुनाई। तीन देव की जो करते भक्ति, उनकी कदे ना होवे मुक्ति। गुण तीनों की भक्ति में ये भूल पड़ो संसार, कह कबीर निज नाम बिना कैसे उतरो पार। अब शारदा को जितना ज्ञान था राम और कृष्ण विष्णु और शंकर का, ब्रह्मा जी को तो हम भक्ति करते ही नहीं थे, श्री विष्णु जी और भगवान शंकर की तो हम खूब भक्ति कराया करते। अब सारी सृष्टि रचना सुनाई और ऐसा दुख टल गया उस समय तो सारी स्वीकार करे थी ना, तो अग्रम मग्रम भी करे वो थोड़े बहुत हुआ, तो वो भी मालिक ने पहले उसका समाधान कर दिया और सारी सुने थी, सारी हृदय में समावत थी। लगातार उसने आसपास जहाँ भी सत्संग परमात्मा का होता था वह सारे जान लग गई और उसको काफी ज्ञान हो गया। एक दिन क्या हुआ, उसका लड़का जो सर्वानंद था उसने अपनी माँ से कहा कि माँ, मैंने इस आसपास के सभी विद्वानों को शास्त्रार्थ में पराजित कर दिया है, अब मैं चाहता हूँ कि मेरा नाम सर्वानंद से बदलकर आप सर्वाजीत रख दो। तो माँ ने कहा कि बेटा, नाम अच्छी बात है, तेने विद्वानों को जीत लिया, बड़ी अच्छी बात है, लेकिन सर्वानंद भी तो अच्छा नाम है, इसमें क्या दिक्कत है। तो उसने कहा माता जी ऐसा है ना, अब सबको अपने आप पता लग जाएगा कि इसने सबको पराजित कर दिया, सब पर विजय प्राप्त कर ली है, इसलिए मैं अपना नाम सर्वजीत रखवाना चाहता हूं।
उसकी माँ बोली, बेटा ठीक है, नाम तेरा बदल दूंगी, लेकिन एक विद्वान और है, उसने पराजित और कर दे। तो वो कहने लगा, बताओ बताओ कौन है? कि मेरे गुरुजी हैं और कबीर नाम है उनका, और जुलाहे की कॉलोनी में रहते हैं। <laughs> कहने लगे वो अच्छा फिर अक माता आपने बड़ा विद्वान खोजा, उसको संस्कृत भी ना आती, वो क्या जाने सदग्रंथों के बारे में। उसकी माँ बोली, बेटा देख ले, यदि मेरे से इतना नाम बदलवाना है तो उस विद्वान को इतना पराजित करवाना पड़ेगा, करना पड़ेगा, और ऐसे नहीं मानूंगी, उससे लिखवा के लिखवा के लाना और उनका अंगूठा लुआ के लाना, एक दो गवाह भी हों साथ में। अब सर्वानंद तो चल पड़ा, माँ का आदेश पाते ही चलता हूँ। अब जून का महीना, उत्तर प्रदेश, खड़ी धूप पड़े। उधर से परमात्मा कबीर जी की एक मुंह बोली बेटी थी कमाली, वो एक मृतक जीवित की थी किसी शर्त पे, किसी कारण से, किसी सरकमस्टांस के से। और वो लड़की फिर अपने पिता को छोड़कर परमेश्वर के साथ, अपने वास्तविक पिता के साथ रहा करती थी, युवा हो गई थी। तो वो लड़की दोपहर के समय कुएं पर जल लेने गई हुई थी मटका भरने खातिर। उधर से सर्वानंद जी आ गया, एक बैल के ऊपर सारे सदग्रंथ रखा करता, गीता, अठारह पुराण, चारों वेद, श्रीमद् भगवद गीता और छह शास्त्र। बैल के ऊपर जैसे गधे पर बोरा डाल लिया करें, ऐसे बोरा डाल के उनमें रखा रखा करता था, सुंदर कपड़े लपेट के। उस बैल को लिए हुए आ रहा था। अब जुलाहों की कॉलोनी में, और उस समय पंडित जी आ जा, वो भी सा विद्वान सुप्रसिद्ध, तो सभी ऐसे देख रहे थे जैसे पहले गांव में हाथी आ जाता, सारे गांव निकल कर आ जाया करता, हाथी देखेंगे, ऊपर चढ़ चढ़ कर मकानों पर देखा करते थे। तो सभी देख रहे हैं कि ब्राह्मण कैसे आ गया हमारी कॉलोनी में। अब देखो लीला दाता की, उसको इतनी भयंकर प्यास लगा दी, उसकी आंखों में प्राण आ गए सर्वानंद के, और सामने वाली लड़की पानी भरन लग रही। उसके पास आकर कहा कि ये लड़की जल्दी पानी पिला बेटी, मेरे प्राण निकलने जा रहे हैं। तो लड़की ने बाल्टी उसके कर दी ले पी लो, उन्हें अपना करमंडल ले रहा था, उसमें डालकर गट गट पी लिया। अब उसने देखा कोई देख तो नहीं रहा तुझे, कितने दानकों के जुलाहों की कॉलोनी कुएं का पानी पी लिया। कोई देख तो सब देख रहे थे, सब चारों तरफ देख रहे थे। तो उसने अपनी इज्जत बचाने के लिए लड़की को डांटा कि लड़की ये किसका कुआं है, किस जाति का कुआं है? तो लड़की ने कहा जी दानकों की कॉलोनी में तो दानकों का कुआं हुआ कर, ब्राह्मणों का नहीं हो सकता। ये तूने पहले क्यों नहीं बताया मुझे? पंडित जी पानी पी कर जात नहीं पूछा करते, तू पहले पूछता, जब तक तेरे पसीने आ रहे थे तेरी जान जाने वाली थी, अब तुझे जाति दिखाई देती है। मर जाता दो मिनट तुझे पानी नहीं मिलता तो। तो फिर कहता है बेटी छोड़ इन बातों को, यहाँ कबीर कहाँ रहता है? तो लड़की ने कहा कि कबीर का घर शिखर में सतलोक में रहता हो, जहां से ले ली गैल और पाँव न टिके पपील के, तो पंडित लाद रहा बैल। लड़की ने कहा कि तुझे कबीर चाहिए, वो कबीर सतलोक में रहता है, गगन में, और जहां जहां तक चिट्टी का पैर नहीं टिक सकता, तुम इन, इन पोथियों से जाएगा वहां कबीर से मिलने। तो कहने लगा ए लड़की गणी ना बोला है, यूं बता यहाँ कहाँ रहता है इस कॉलोनी में वो। लड़की बोली आ जाओ मेरे पीछे पीछे, मैं उन्हीं की बेटी हूँ। अब लड़की मटका उठा के चल पड़ी, सर्वानंद बैल आके पीछे पीछे। लड़की थोड़ी आगे चली गई और जाकर कहा पिताजी एक ब्राह्मण आवा है सारे पोथे लिए, आपको पूछ रहा है, आपके साथ अवश्य कोई वाद विवाद करेगा। परमात्मा ने कहा बेटा कोई बात नहीं, ज्ञान की चर्चा तो होनी ही चाहिए, अच्छी बात है, उसको बुला लाओ अंदर। वह लड़की बाहर आई और कहा सर्व आओ जी, आ जाओ, पिताजी अंदर हैं, आ जाओ। तो सर्वानंद बाहर खड़ा हो गया और कहा ले लड़की ये मेरा लोटा ले जा, पानी का भरवा दिया कि एक पानी का मेरा लोटा भर दे। बाहर खड़ा खड़ा लड़की ने पानी का लोटा भर दिया और कहा इस लोटे को जाके कबीर को दे दे और इसका क्या उत्तर दे फिर मुझे बताना बाहर आकर के। अब लड़की उस लेकर उस लोटे को भरे हुए को और धीरे धीरे परमात्मा के पास गई और कहा पिताजी एक वो ब्राह्मण ने ऐसे ऐसे कहा है कि ये लोटा दिया है, कहा कि इसका उत्तर दे वो मुझे बताना इस जल को, और इतना भर दिया कि वो पानी लबालब भरा हुआ था उस लोटे के ऊपर तक, उसमें जरा सा भी पानी डाल दे तो बाहर जावे, इतना फुल भर के दे दी।
परमात्मा बोला ठीक से बेटी। परमेश्वर ने एक बड़ी सुई थी, वह सुई उठा के लोहे की और उस लोटे में डाल दी, कुछ पानी बाहर निकल गया और कहा जा सर्वानंद को दे दे बेटा। वह लड़की वापस आई धीरे धीरे, अगलो पंडित जी। सर्वानंद ने पूछा क्या उत्तर दिया तेरे पिता, पिता ने? के बोले कुछ नहीं, इसमें एक सुई डाल दी और आप पूछ लो इन्होंने क्या, क्या मतलब है इसका। तो अंदर आया सर्वानंद। सर्वानंद ने पूछा कि कबीर आपने मेरे प्रश्न का क्या उत्तर दिया? परमेश्वर ने पूछा आपका प्रश्न क्या था? मेरा प्रश्न ये था, ये संकेत था, इस पानी के लोटे को फुल भर के आपके पास इसलिए भेजा था कि मैं ज्ञान से परिपूर्ण हूँ और मैंने सभी आसपास के विद्वानों को पराजित कर दिया है। मैंने अपनी माँ से सर्वाजीत नाम रखवाना है और उसने यह शर्त रखी है कि मैं आपसे शास्त्रार्थ करूं और आपको विजय पाऊं आपसे, तब वो मेरा नाम रखेगी। मैंने आपको यह संकेत दिया है कि मैं ज्ञान से ऐसे फुल हूं जैसे लोटा फुल था। यदि मुझे कोई ज्ञान शिक्षा देगा तो मेरे अंदर समाएगा नहीं, वो इस लोटे में अगर कोई और जल डालेगा वो बाहर ही जाएगा, इसमें जगह नहीं। अब आप बताओ आपका क्या उत्तर था? परमात्मा बोले मैंने इसमें एक लोहे की सुई डाली है, मेरा ये संकेत है कि मेरा ऐसा ज्ञान है, जबर ऐसा भारी ज्ञान है, ऐसा गुरु ज्ञान है कि जैसे ये, जैसे मेरी सुई तेरी लोटे की तली में जाकर टिक गई और तेरा पानी बाहर निकल गया, ये मेरा ज्ञान ऐसा तेरे थोथे ज्ञान ने बाहर फेंक देगा, ठाके तेरे हृदय में समा जाएगा। और ज्ञान सब ज्ञानड़ी कबीर ज्ञान सो ज्ञान, जैसे गोला तोब का वही करता चले मैदान। अब सर्वानंद ने कहा कि ठीक है, आप करो शास्त्रार्थ। उसी समय वहां आसपास के जुलाहे और उनकी गोष्ठी सुनने के लिए आकर बैठ गए। वो बेचारे भोले भाले अनएजुकेटेड सामने बैठ के। सर्वानंद ने कहा कि कबीर बोल क्या प्रश्न करेगा। परमेश्वर ने कहा कि कौन ब्रह्मा का पिता है, कौन विष्णु की माँ, शंकर का दादा कौन है, पंडित जी दियो बता।
ब्रह्मा विष्णु महेश के माता पिता कौन हैं, इनका दादा कौन है। अब सर्वानंद की बुद्धि तो वहीं टिकी हुई थी, ये सर्वेश्वर हैं, महेश्वर हैं, इनके कोई माता पिता नहीं है, आप ऐसे ही कह रहे हो, इनके कोई माता पिता नहीं। अब परमेश्वर ने कहा कि आप देवी भागवत तीसरा स्कंद निकालो, और उसमें ये स्वयं स्वीकार करते हैं। देखिएगा श्री देवी भागवत यानी देवी पुराण, सचित्र मोटा टाइप, गीता प्रेस गोरखपुर से प्रकाशित है। संपादक हनुमान प्रसाद पोदार, चिमनलाल गोस्वामी, और ये गीता प्रेस गोरखपुर से प्रकाशित है। इसके 123 पृष्ठ पर देखिएगा, तीसरा स्कंद। विष्णु भगवान विष्णु जी अपनी माता दुर्गा की स्तुति करते हुए कहते हैं, तुम शुद्ध स्वरूपा हो, ये सारा संसार तुम इसे उद्भासित हो रहा है। मैं ब्रह्मा और शंकर, हम तुम्हारी, हम सभी तुम्हारी कृपा से विद्यमान हैं। हमारा तो आविर्भाव माने जन्म और तिरोभाव माने मृत्यु हुआ करता है। हमारा तो जन्म मृत्यु होता है। केवल तुम ही नित्य हो, जगत जननी हो, प्रकृति और सनातनी देवी हो। भगवान शंकर बोले, देवी यदि महाभाग विष्णु तुम्ही से प्रकट हुए हैं तो उनके बाद उत्पन्न होने वाले ब्रह्मा भी तुम्हारे ही बालक हुए। फिर मैं तमोगुण लीला करने वाला शंकर क्या तुम्हारी संतान नहीं हुआ? अर्थात मुझे भी उत्पन्न करने वाली तुम ही हो। शिवे, संपूर्ण संसार की सृष्टि करने में तुम बड़ी चतुर हो। इस संसार की सृष्टि, स्थिति और संहार में तुम्हारे गुण सदा समर्थ हैं। उन्हीं तीनों गुणों से सम उत्पन्न हम ब्रह्मा विष्णु एवं शंकर नियमानुसार कार्य में तत्पर रहते हैं। अब पंडित जी तो साथ ले रहा था, सारे पोथे निकाल कर देख लिया, पढ़ भी लिया। उसको मालूम था कि सामने जो श्रोता है ये सब अशिक्षित, और कह दिया कि झूठ बोलता है, इसमें कुछ नहीं है। परमेश्वर ने कहा कि रुद्र संहिता के अंदर देखिएगा, ब्रह्मा विष्णु और शिव जी की उत्पत्ति दिखाते हैं आपको, आप देखिएगा। तो उसने देखा जो मालिक ने बताया। अब आप देखिए पुण्यात्मा, तो अभी तक ये सारा वर्बली बकवास चल रही थी।
अब दास ने जब इस मिशन को स्टार्ट किया तो आम भक्त हमारे भक्तों से कहता था, वो कैसा टीचर है, पुस्तक पढ़ पढ़ के सुनाता है, अपना अनुभव बताना चाहिए। अरे वेदों से, गीता से, इन सदग्रंथों से अलग जो अनुभव अपना बताता है वो शास्त्र विरुद्ध है, वो बिल्कुल यूजलेस है। ये हमारा सिलेबस है। हम सिलेबस तो बाद में देखा दास को ने तो उस मूल ज्ञान से, जो परमात्मा का ज्ञान था उसके आधार से भक्ति शुरू की थी। इन सदग्रंथों को बाद में देखा है, ये यूं का यूं मिला। तो आपको दृढ़ करने के लिए और आपको सच्चाई से परिचित कराने के लिए ये सदग्रंथ दिखा रहा हूं, मुझे नहीं जरूरत थी इनकी। जैसे एक अंधा था, अंधेरे में लालटेन लिए जा रहा था, आगे से बच्चे आ रहे थे उछल कूद करते हुए। उसने कहा, बच्चों देखना देखना बच्चों, मैं अंधा हूं, बेटा ध्यान से चलना, मैं अंधा हूं, देखना मुझसे ना टकराना। अब बच्चों ने आकर देखा कि आदमी अंधा बतावे और लालटेन हाथ में ले रहा, टॉर्च या लालटेन लैंप। उन्होंने चारों तरफ से घेर के कहा, बाबा सचमुच आप अंधे हो? कहा बेटा अंधा हूं मैं। फिर लालटेन किस लिए ले रखी है? कि तुम आंखों वालों के लिए, कहीं मेरे से टकरा के बूढ़े दे ही ना तोड़ दो, आपके लिए है, ताकि इस रो, इस रोशनी में तुम्हें पता लग जाए कोई बूढ़ा व्यक्ति आ रहा है, साइड से निकल जाओ, मुझसे टकराओ नहीं, मैं अपने इसलिए आपके लिए लिए हुए हूँ। तो दास तो इस ज्ञान को पहले सुना रहा था सन उन्नीस सौ चौरानवे से लेकर सन दो हज़ार तक। वर्बली जो मालिक ने ज्ञान दिया था यही सुना रहा था। ये ब्रह्मा विष्णु महेश नासवान है, इनकी जन्म मृत्यु होती है, ये ये इष्ट रूप में पूज्य नहीं है, लेकिन अनादरणीय नहीं है। लेकिन दास के सामने ये समस्या थी कि इस बात को दास की वर्बली इस कहानी को कोई नहीं सुनेगा हिंदू, और विरोध खूब होगा। तो अर्ज करी थी कि आपका ज्ञान सत्य है दाता, कभी गलत नहीं हो सकता। यदि इन सदग्रंथों में मिल जावे, वेद गीता और पुराणों में, तो आपके बच्चे आपको पहचानने में देर नहीं लाओगे। ऐसी प्रेरणा की परमात्मा ने दो हज़ार एक में ओए होए गीता उठा के देखी, जो का तू ज्ञान पाया। क्योंकि परमात्मा ने कहा था अपनी वाणी में कि वेद मेरा भेद है, मैं ना मिलूं वेदन के माही, पर जौन वेद से मैं मिलूं वो वेद जानते नहीं। तो इसके आधार से जब सब सदग्रंथ देखे तो जो का तो ज्ञान मिला। ओए होए, तीन देव की जो करते भक्ति, उनकी कदे ना होवे मुक्ति। और परमात्मा कहा करते, धर्मदास ये जग बौराना, कोई न जाने पद निर्वाणा। यही कारण मैं कथा पसारा, जग से कोई ये एक राम नियारा। अब मैं तुमसे कहूँ चिताई, त्रिदेवन की उत्पत्ति भाई। माँ अष्टंगी पिता निरंजन, ये जमदारुण वंशन अंजन। तीन पुत्र अष्टंगी जाए, ब्रह्मा विष्णु शिव नाम धराए। 600 वर्ष पहले भगवान उस सुख संवेद में ये अमृत ज्ञान बता गए थे, लेकिन उस समय इतना विरोध किया था इन नकली संतों मंडलेश्वरों ने, परमात्मा के साथ कहर तोले थे। वो सारी लीला धीरे धीरे सुनाएंगे आपको। आज वही ज्ञान हमारे पुराण बता रहे हैं कि ब्रह्मा विष्णु महेश के माता पिता हैं, दुर्गा इनकी माता है, ये ज्योत स्वरूपी निरंजन, ये काल इनका पिता है। और ये भगवान 600 वर्ष पहले बताया करते, क्योंकि वो तो दादा है इनके। दादा तो बाप की भी डेट ऑफ बर्थ बताओ और पोतियां की भी बता दे, तो पहले बता कर जा रहे थे। अरे नकलिया हमारे तक सारा अज्ञान भर रखा था। अब देखिएगा शिव पुराण, ये संक्षिप्त शिव पुराण सचित्र, सचित्र मोटा टाइप, केवल हिंदी, गीता प्रेस गोरखपुर से प्रकाशित है। इसके संपादक कौन है? हनुमान प्रसाद पोदार, और ये गीता प्रेस गोरखपुर से प्रकाशित है। ये देखिएगा, ये है रुद्र, रुद्र संहिता, और यहाँ अध्याय नंबर 5 हम यहाँ पर पढ़ेंगे थोड़ा सा। अपने पुत्र नारद की यह बात सुनकर लोक पितामह ब्रह्मा वहां इस प्रकार बोले। हमने 98 से प्रारंभ किया है, 98 से, 98 से। अब हम 99 पर पढ़ लेंगे, 99 पर। ब्रह्मा जी ने, नारद जी ने ब्रह्मा जी से पूछा था। ब्रह्मा जी कहने लगे, ब्रह्मा जी ने कहा, ब्रह्मन देव शिरोमणे, तुम सदा समस्त, समस्त जगत के उपकार में लगे रहते हो। तुमने लोगों की, लोगों के हित की कामना से बहुत उत्तम बात पूछी है। जिसमें समस्त चराचर जगत नष्ट हो गया था, सर्वत्र केवल अंधकार ही अंधकार था, न सूर्य दिखाई देता था न चंद्रमा, अन्य ग्रहों का भी और नक्षत्रों का भी पता नहीं था। उस समय तत् सतब्रह्म, इस श्रुति में जो सत सुना जाता है एकमात्र वही शेष था।
अब हम सौ पृष्ठ पर आगे अपने काम की बात पढ़ेंगे। शिव महापुराण रुद्र संहिता हम पढ़ रहे हैं। जिस परब्रह्म के विषय में ज्ञान और अज्ञान से पूर्ण, यानी कुछ साची कुछ झूठी उक्तियों द्वारा इस प्रकार विकल्प किए जाते हैं, उसने कुछ काल के बाद सृष्टि का समय आने पर अद्वितीय की द्वितीय की इच्छा प्रकट की। उसके भीतर एक से अनेक होने का संकल्प उदित हुआ। तब उस निराकार परमात्मा ने अपनी लीला शक्ति से अपने लिए मूर्ति यानी आकार की कल्पना की। वो के बना? मूर्ति रहित परम ब्रह्म। जो मूर्ति रहित परम ब्रह्म है उसकी मूर्ति ये भगवान सदाशिव हैं। अर्वाचीन और प्राचीन विद्वान इन्हीं को ईश्वर कहते हैं। अपने आत्माओं, ये कौन है? सदाशिव ये काल है। और ये इसने प्रतिज्ञा कर रखी है कि मैं कभी किसी के सामने अपने काल रूप में, ओरिजिनल रूप में नहीं आऊंगा। जो श्री कृष्ण के अंदर से निकल कर इसने अर्जुन को दिखाया था भयंकर रूप, वो है इसका असली रूप। तो ये क्या करता है, अपने पुत्र किसी को ब्रह्मा के रूप में दर्शन देता है, किसी को शिव के रूप में, किसी को विष्णु के रूप में। तो यहाँ इस ये काल के विषय में ब्रह्मा जानकार नहीं है, ये कौन है। कहते वो निराकार था, फिर साकार बन गया सदाशिव। अब देखो सदाशिव कौन है, भगवान सदाशिव हैं वो मूर्ति। अर्वाचीन और प्राचीन विद्वान उन्हीं को ईश्वर कहते हैं। उस समय एकाकी रहकर स्वेच्छानुसार विहार करने वाले उस सदाशिव ने अपने विग्रह माने शरीर से स्वयं ही एक स्वरूप भूता शक्ति यानी दुर्गा की सृष्टि की, एक स्त्री की सृष्टि की, जो उनके अपने शरीर अंग से कभी अलग होने वाली नहीं थी। उस पराशक्ति को प्रधान प्रकृति गुणवती माया बुद्धि तत्वों की जननी तथा विकार रहित बताया गया है। वह शक्ति अंबिका कही गई है। अब ये क्या कह रहा है ब्रह्मा जी पुण्यात्माओं, अब देखो कमाल की बात है। देवी पुराण के अंदर तीसरे स्कंद में ब्रह्मा जी अपने पुत्र नारद को बताता है कि बेटा, मैं जब उत्पन्न होया मैं कमल के फूल पर बैठा था और युवा मेरा शरीर था, मुझे नहीं मालूम मैं किसने उत्पन्न कर दिया, मेरा उत्पत्ति करता कौन है, मैं कुछ नहीं जानता। अब यूं बताओ है उस अपने बाप के की उत्पत्ति वो क्यों कर बना। तो ये आप पे कह रहा है कुछ सच्ची कुछ झूठी। तो ये इसने परमात्मा जब प्रथम बार आए थे वो इस ब्रह्मा से मिले, विष्णु जी से मिले, शिव जी से मिले थे, उनको सृष्टि रचना सारी कथा सुनाई थी। इन्होंने एक बार तो स्वीकार किया था, फिर काल प्रेरणा से मालिक के ज्ञान को रिजेक्ट कर दिया था। अब वो सुना हुआ ज्ञान यहाँ कुछ अटकलबाजी कर रहा है ये परमात्मा ने तो ये बता रखा है कि इस काल ने दुर्गा को खा लिया था, बुरी नीयत है, वो उसके पेट में चली गई थी, फिर वो परमेश्वर ने आकर निकाली थी, तब ये दोनों पति पत्नी रूप में रहने लगे थे। अब ब्रह्मा जी इसको दूसरे ढंग से कह रहा है कि उस सदाशिव ने ये उस इसने सिर पैर का पता नहीं कि उसने अपने शरीर से एक स्त्री उत्पन्न की जो कभी उसके अंग से अलग होने वाली नहीं थी। अब ये देखिएगा, उस समय एकाकी रहकर स्वेच्छानुसार विहार करने वाले सदाशिव ने अपने विग्रह से स्वयं ही एक स्वरूप भूता शक्ति की सृष्टि की जो उनके अपने श्रीअंग से कभी अलग होने वाली नहीं थी। वो कौन है? उस पराशक्ति को प्रधान भी कहते हैं। ये प्रधान शब्द रखियो याद, प्रकृति भी याद रखना। ये प्रधान और प्रकृति शब्द आपके श्रीमद् भगवत गीता के अंदर दास सिद्ध करेगा कि दुर्गा और काल के संयोग से ब्रह्मा विष्णु महेश की उत्पत्ति हुई। वहां यु प्रधान और प्रकृति शब्द है। तो ये समझना कौन है ये प्रधान। ये कह रहे हैं उसी को प्रधान प्रकृति गुणवती माया बुद्धि जनों तत्वों की जननी तथा विकार रहित बताया गया। उस शक्ति अंबि, उस शक्ति, वह शक्ति अंबिका कही गई है, उसी को प्रकृति सर्वेश्वरी और त्रिदेव जननी। ओह, ब्रह्मा विष्णु महेश की माता, उनको उत्पन्न करने वाली नित्य और मूल कारण भी कहते हैं। सदाशिव द्वारा प्रकट की गई, यानी उसके शरीर से निकली हुई उस शक्ति के आठ भुजाएं हैं, अष्टंगी। तीन पुत्र अष्टंगी जाए, ब्रह्मा विष्णु शिव नाम धराए। छह सौ वर्ष पहले मालिक बता गए थे। आज हमारे ये पवित्र सदग्रंथ उसको सेकंड कर रहे हैं, समर्थन कर रहे हैं भगवान की वाणी का। और जिनको संस्कृत भी नहीं आवती है, ब्राह्मण कहा करते और गुरु जी हमारे क्या जाने दान जुला, वो समर्थ थे सब, वो प्रत्येक चींटी तक की भाषा जानते, सब पशु पक्षियों की भाषा जानते हैं, और इन्होंने उसको रिजेक्ट करके डाल रखा था लाल को। अब संभालो पुण्यात्माओं, आपका कल्याण हो जाएगा। उसको सदाशिव द्वारा प्रकट की उसकी शक्ति के आठ भुजाएं हैं। नाना प्रकार के आभूषण उस, उसके श्री अंगों की शोभा बढ़ाते हैं। वह देवी नाना प्रकार की गतियों से संपन्न है और अनेक प्रकार के अस्त्र शस्त्र धारण करती है। एकाकिनी होकर वह माया संयोग वसात अनेक हो जाती है। वे जो सदाशिव हैं उन्हें परम पुरुष ईश्वर, शिव, शंभु और महेश्वर कहते हैं। यहाँ देखिएगा, अब एक सौ दो, एक सौ एक पृष्ठ पर आ गए हम। रुद्र संहिता। वे अपने सारे अंगों में भस्म रमाए रहते हैं। उन काल रूपी ब्रह्म ने, ओए होए, इसको काल कहो, ब्रह्म कहो, सदाशिव कहो, उन काल रूपी ब्रह्म ने एक ही समय शक्ति के नाथ, ये नाथ नहीं, शक्ति के साथ शिवलोक नामक क्षेत्र का निर्माण किया था।
उस उत्तम क्षेत्र को काशी कहते हैं। वह परम निर्वाण व मोक्ष स्थान है जो सबके ऊपर विराजमान है। वे प्रिया और प्रियतम, वो पति पत्नी रूप में शक्ति और शिव, दुर्गा और काल जो परमानंद स्वरूप है, उस मनोरम क्षेत्र में नित्य निवास करते हैं। शिव और शिवा ने, काल और दुर्गा ने प्रलय काल में भी उस क्षेत्र को अपने सानिध्य से मुक्त नहीं किया। अब यहाँ देखना, देवर से एक समय उस आनंद वन में रमण करते हुए शिवा और शिव के मन में, दुर्गा और काल के मन में, ब्रह्म के मन में यह इच्छा हुई कि किसी दूसरे पुरुष की सृष्टि करनी चाहिए, यानी कोई संतान उत्पन्न करनी चाहिए। ऐसा विचार करके देखिएगा, यह सृष्टि जिस पर यह सृष्टि संचालन का महान भार रखकर हम दोनों केवल काशी में रहकर इच्छा अनुसार विचरें और निर्वाण धारण करें। इन्होंने ये सोचा कि वे एक पुत्र उत्पन्न करें और उसके हवाले सारा इंचार्ज कर, जो चार्ज दे दे, और हम फिर आराम तरह करेंगे।
आइए अब हम उन श्रद्धालुओं के अनुभव जानते हैं जो Jagat Guru Tatvdarshi Sant Rampal ji Maharaj जी से दीक्षा प्राप्त कर चुके हैं तथा उनके द्वारा बताए गए भक्ति मार्ग पर चल रहे हैं।
नमस्कार सर।
नमस्कार जी।
सर क्या नाम है आपका?
सर मेरा नाम मनीष कुमार गिरी हुआ।
मनीष कुमार गिरी जी, आप कहाँ से हैं?
सर मैं झारखंड के लातेहार ज़िले के चंदवा ब्लॉक का रहने वाला हूँ।
सर संत रामपाल जी महाराज से नाम दीक्षा आपने कब ली?
सर मैंने संत रामपाल जी महाराज जी से नाम दीक्षा 15 अगस्त 2013 को लिया।
मनीष कुमार गिरी जी, आपने क्या-क्या भक्ति साधनाएं की हैं अभी तक?
सर संत रामपाल जी महाराज जी से नाम दीक्षा लेने से पहले मैं सभी देवी देवताओं का पूजा भक्ति करता था, ख़ास तौर पे शिव जी और दुर्गा जी का भक्ति करता था, क्योंकि हमारे यहाँ जो है दुर्गा जी के 108 मंदिरों में से प्रमुख मंदिरों में से एक मंदिर है जिसे नगर मंदिर के नाम से जानते हैं, और वहाँ हर सप्ताह मैं वहाँ पूजा के लिए जाता था।
सर आपने बताया कि आप देवी देवताओं की भक्ति साधना करते थे और आपके यहाँ प्रमुख मंदिर है, वहाँ भी आप जाते थे, तो फिर क्या कारण बना कि आप झारखंड को छोड़कर इतने हजारों किलोमीटर दूर आपने संत रामपाल जी महाराज से नाम दीक्षा ली, क्या कारण रहा?
सबसे पहला कारण तो हमारे घर से ही शुरू हुआ। हमारे घर के जो है कुलगुरु जो थे वो हमेशा हमें कहते थे कि हमें, हम ब्राह्मण परिवार से हैं तो हमें वेद और पुराणों को पढ़ना चाहिए। मैं जब छोटा था, लगभग 7-8 साल का था, तब से उन्होंने मुझे मद्देवी भागवत और शिव पुराण पढ़ने की प्रेरणा दी और मैं उनके कहने पे मैंने देवी भागवत पढ़ा। और जब मद्देवी भागवत मैंने पढ़ा तो उसमें एक चीज़ प्रमुखता से लिखा हुआ था कि पूर्ण गुरु के बिना मुक्ति नहीं होता है।
तो मैंने सोचा गुरु कौन होता है, सबसे बड़ा तो शिव जी को बताया गया है कि शिव ही सबसे बड़े गुरु हैं। तो मैंने शिव पुराण पढ़ा। शिव पुराण में शिव जी ने किसी और को गुरु बताया, उन्होंने बोला कि मेरा तो कोई और गुरु है, तो उसकी शरण में उसको ढूंढोगे तो पूर्ण मुक्ति होगी। ऐसा करके मैंने भगत जी लगभग सात आठ पुराणों को और ऋग्वेद पढ़ा तो मुख्य रूप से मुझे मिला कि उसमें एक पूर्ण संत होता है जो सभी धर्म ग्रंथों के आधार पे प्रमाणित करके बताता है कि वो भगवान कौन है, वो परमात्मा कौन है, जिसकी भक्ति करने से हमें मुक्ति मिलती है और फिर दोबारा जन्म मृत्यु नहीं होती है। तो ये जब मिला तो मुझे उस गुरु की तलाश थी। मैंने बहुत सारे टीवी में सत्संग सुनने लगा कि आखिर वो कौन सा गुरु होगा जो सभी धर्म ग्रंथों, खास तौर पे मैं वेद और पुराणों के आधार पे बताने वाले गुरुओं की सत्संग सुनता था, जिसमें निर्मल बाबा हुए, राम रहीम जी हुए, आसाराम बापू हुए, इन सबके प्रवचन मैं सुनता था। इन्हीं प्रवचनों को सुनने के दौरान मुझे संत रामपाल जी महाराज जी का भी सत्संग सुनने को मिला। जब एक दिन अचानक से हम पूरे परिवार ऐसे ही बैठ के बस सत्संग सुन रहे थे तो उन्होंने मद्देवी भागवत का तीसरे स्कंद का वही भाग हमें बताना शुरू किया जिसमें पूर्ण गुरु के बारे में बताया गया था। तो वो जब मैं सुना तो मेरे अंदर एक प्रेरणा जगी और मैं उनके सत्संग फिर पूरा परिवार सहित हम सुनने लगे और साथ ही मैंने फिर से पुस्तकों का अध्ययन करना शुरू किया, जिसके बाद मुझे पता चला कि वो पूर्ण संत जो है संत रामपाल जी महाराज ही हैं, क्योंकि उन्होंने सभी वेदों के आधार पे, पुराणों के आधार पे, यहाँ तक कि बाकी जो अन्य धर्म हैं उनके भी धर्म ग्रंथों के आधार पे ये प्रमाणित किया कि परमात्मा जो है वो एक है और उसकी शरण में जाने से हमें कभी भी फिर दोबारा जन्म मृत्यु के चक्कर में नहीं पड़ना पड़ता है।
सर, आप शुरू से ही धार्मिक व्यक्ति थे और आपने सात आठ साल की उम्र से ही शिव पुराण पढ़ना चालू किया, तो आपने पाया कि गुरु कोई और है और शिव पुराण के साथ साथ आपने और भी पुराण पढ़े, लेकिन आपको वहाँ जानकारी नहीं मिली। फिर आपने एक बात कही कि मैंने जब ऋग्वेद को पढ़ा तो ऋग्वेद में ये लिखा था कि जो पूर्ण संत होगा वो शास्त्रों के अनुसार भक्ति बताएगा। तो क्या आप बता सकते हैं कि ऋग्वेद में ये कहाँ लिखा है या कौन सा श्लोक है कि पूर्ण संत जो होगा वो शास्त्रों के अनुसार, हॉली बुक्स के अनुसार भक्ति बताएगा?
ऋग्वेद के मंडल नंबर नौ सूक्त बिरासी में लिखा है कि वो गुरु जो होता है वो पूर्ण परमात्मा खुद ही होता है और वो धरती पे आकर के और सारे धर्म ग्रंथों के आधार पे वो प्रमाणित करता है कि वो पूर्ण परमात्मा एक है और उसकी भक्ति करने से ही हमें पूर्ण मोक्ष मिलता है।
मनीष जी, आपका कहने का मतलब यह है कि जैसे हिंदू धर्म में वेद को बहुत अहम माना गया है, तो हमें कौन सा गुरु बनाना चाहिए, कौन सा गुरु नहीं बनाना चाहिए, ये हमारे वेदों में लिखा हुआ है। आपका कहने का मतलब यही है?
जी हाँ सर।
तो फिर आपको संत रामपाल जी महाराज जी के बारे में कैसे पता लगा और कैसे उनसे आपने नाम दीक्षा ली?
मैं टीवी में सत्संग बहुत ज़्यादा सुनता था, चूँकि गुरु मुझे ढूंढना था तो गुरु बनाने के लिए मैं सबसे पहले टीवी में प्रवचन और सत्संग सुनना शुरू किया। तो टीवी के माध्यम से ही संत रामपाल जी महाराज जी का सत्संग मुझे सुनने को मिला और उसी सत्संग के दौरान मुझे वो सारी बातें उसमें पता चली जिसमें संत रामपाल जी महाराज जी ने बताया वेदों में, पुराणों में कि वो पूर्ण परमात्मा जो है वो कबीर साहेब जी हैं और वही पृथ्वी पे साक्षात आते हैं और भक्ति सबको देते हैं और उन्हीं का निज धाम जो सतलोक है वो पूर्ण मुक्ति का धाम है, जहाँ जाने से फिर आदमी कोई भी मनुष्य जो है फिर पुनर्जन्म नहीं होता उसका, जिसे हमारे वेदों में शाश्वत धूलोक लिखा गया है। तो संत रामपाल जी महाराज जी के सत्संग सुनने के बाद मैंने उनके द्वारा लिखित पुस्तक ज्ञान गंगा पढ़ी। ज्ञान गंगा पढ़ने के बाद मैं उनसे काफ़ी प्रेरित हुआ और उनके आश्रम सतलोक आश्रम बरवाला गया और वहाँ जाके 15 अगस्त 2013 को मैं नाम उपदेश लिया संत रामपाल जी महाराज जी से।
सर, जैसे कि आपके बतानुसार आपने ऋग्वेद पढ़ा और वेद पढ़े, उसमें आपने पाया कि पूर्ण संत जो होगा वो आपको शास्त्रों के अनुसार, वेदों के अनुसार भक्ति बताएगा। तो आपने संत रामपाल जी महाराज जी को ऋग्वेद के अनुसार या वेदों के अनुसार पाया कि वो ही पूर्ण गुरु हैं। तो क्या संत रामपाल जी महाराज से नाम दीक्षा लेने के बाद आपको लाभ भी मिले, आपके क्या अनुभव रहे?
जी हाँ सर, मुझे भी बहुत सारे उनके शरण में आने के बाद बहुत सारे लाभ मिले। इतने लाभ मिले कि मैं अगर गिनाने लगूँ तो घंटों बीत जाएगा, लेकिन मैं कुछ प्रमुख लाभ आपको बता दूँ। जैसे कि मैं ब्राह्मण परिवार से था और हमारे कुलगुरु थे परिवार में, तो उन्होंने मेरी जन्म कुंडली बनाई थी। जन्म कुंडली में स्पष्ट लिखा हुआ है कि 24 वर्ष की उम्र होने के बाद मेरी किसी दुर्घटना में मृत्यु हो जाएगी। अगर किसी कारणवश मेरी मृत्यु न भी हुई तो मैं परमानेंटली यानी हमेशा के लिए एक अपाहिज हो जाऊंगा। ये मेरे जन्म कुंडली में स्पष्ट रूप से लिखा हुआ है। 24वें वर्ष में मेरा बाइक से एक भयानक एक्सीडेंट हुआ। लगभग मैं 50 मीटर तक बाइक से घिसटता हुआ चला गया। पूरी बाइक के सामने की जो जो भी होती है हैंडल और टंकी, एक साइड का पूरा जो है पूरा टूट के बिखर गया, लेकिन मुझे सिर्फ एक थोड़ी सी खरोच आई। जब मैं गिरा तो मुझे ऐसा लगा जैसे किसी ने मुझे ऊपर से टांग रखा है, किसी ने पकड़ के ऊपर उठा रखा है। मेरे पैर में घुटने में सिर्फ थोड़ी सी चोट आई, ये तो मेरी पहली अथी हुई। उसके बाद मेरा दाहिना हाथ पूरी तरह से काम नहीं करता था। एक चोट लगने के बाद जो है नस डैमेज हो गया था। मैंने कई सारे हॉस्पिटलों में, जैसे झारखंड के रांची में रिम्स हॉस्पिटल है जो पहले आरएमसीएच के नाम से जाना जाता था, वहाँ के डॉक्टरों को मैंने दिखलाया। दिल्ली के एम्स हॉस्पिटल में भी मैंने दिखलाया, वहाँ के न्यूरो विभाग में मैंने दिखलाया। उन्होंने एक ही चीज़ बोला कि मेरे हाथ का ऑपरेशन करना होगा तभी वो हाथ सुरक्षित रहेगा। वो हाथ मैं किसी चीज़ को पकड़ नहीं पाता था, अगर मैं हाथ ऐसे कर दूं तो ऐसे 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 हिलने लगता था। मैं किसी भी चीज़ को पेन तक नहीं पकड़ पाता था, मेरे हाथ इतना ज़्यादा डैमेज था। लेकिन संत रामपाल जी महाराज जी से नाम उपदेश लेने के बाद एक साल के अंदर ही मेरा हाथ ठीक हो गया और आज मैं सारा काम इस हाथ से कर सकता हूँ।
ये तो मेरे खुद के लाभ हुए, इसके साथ मेरे परिवार को भी बहुत सारे लाभ हुए। जैसे मेरी माता जी को मेरे जन्म से पहले से पेट दर्द की शिकायत थी, जो गैस्ट्रिक नाम से एक बीमारी से थी, जिसके कारण उनके पेट में जख्म हो गया था। डॉक्टर ने बोल दिया था कि आंत काट के निकालनी पड़ जाएगी। लेकिन संत रामपाल जी महाराज की जिसे नाम लेने के बाद उनकी वो बीमारी जो है बिना किसी दवाई के ठीक हो गई, सारे बीमारियां ख़त्म हो गई, आज वो एक भी दवाई नहीं खाती हैं। इसके साथ ही मेरे पापा जी को एलर्जी थी। भारत के जितने भी डॉक्टर बड़े बड़े कहे जाते हैं, मैंने सबके पास हमने उनका इलाज करवा लिया। उन्होंने मेडिसिन दी, उनको दोनों त-, सुबह और शाम जो है एक एक हज़ार की इंजेक्शन पड़ती थी, तब उनका तबीयत ठीक रहता था, नहीं तो उनके नाक से और आंखों से पानी बहता था जैसे झरना हो गया हो। वो टमाटर नहीं खा सकते थे, बैंगन नहीं खा सकते थे, राहर दाल, कोई भी ठंडा दाल या ठंडा सामान नहीं खा सकते थे। कोई अगर ज़रा सा भी उनके अथी में ठंडा चीज़ चढ़ गया तो वो परेशान हो जाते थे, उनको इंजेक्शन पे रहना पड़ता था। लेकिन संत रामपाल जी महाराज जी से नाम लेने के बाद आज वो सब कुछ खाते हैं और कोई दवाई नहीं खाते, सारे दवाई उन्होंने छोड़ रखा है, फिर भी वो सुरक्षित हैं, बिल्कुल सही सलामत हैं। और अभी फ़िलहाल की एक लाभ बताना चाहूँगा, मेरी पत्नी को बचपन से ही निमोनिया की परेशानी थी, तो हमने अपने जो निजी डॉक्टर हैं तो उनसे हमने बात की, उन्होंने बोला कि हमारे क्लिनिक में आप ले आओ उनको। चार बजे सुबह उनको ले गया, उनके मुंह से पूरा ब्लीडिंग हो रही थी, पूरा जमा जमा मांस का टुकड़ा आने लगा था, वो खून जम गया था, वो मांस के टुकड़े जैसा जमा जमा आने लगा था। उनके यहाँ लेके हमने एडमिट किया उनको। फिर हमने संत रामपाल जी महाराज जी के आश्रम में फ़ोन किया, उनसे बोला कि उनके साथ ऐसी ऐसी परेशानी हो गई है। तो वहाँ से दूसरे दिन आदेश आया कि आप अपनी भक्ति करते रहो, परमात्मा ने, संत रामपाल जी महाराज जी ने जो भक्ति दे रखी है वो भक्ति करते रहो, परमात्मा आपको ठीक करेंगे। उस आदेश को आने के बाद सर दो घंटे के बाद ही उनकी ब्लीडिंग रुक गई और उनकी तबीयत में सुधार हो गया। ये सबसे बड़ा लाभ था जो तुरंत अभी कुछ दिन पहले की बात है। तो आज के समय में संत रामपाल जी महाराज जी की दया से हम बहुत ही सुखमय जीवन जी रहे हैं। जो पहले हज़ारों रुपये जो हम दवाइयों में खर्च करते थे, आज वो सारे कुछ बंद हैं। आज हमें किसी भी तरह की दवाइयों में कोई खर्च नहीं करना पड़ता है और हम आज सुखमय जीवन जी रहे हैं संत रामपाल जी महाराज की दया से।
सर, जैसे कि संत रामपाल जी महाराज जी के जो श्रद्धालु हैं, उनके अनुयायी हैं, वो हमारे चैनल्स पर इंटरव्यू देने के लिए आते हैं। तो हमने उनसे पूछा कि संत रामपाल जी महाराज जी से ही लाभ क्यों होते हैं, तो वो ये बताते हैं कि संत रामपाल जी महाराज सही भक्ति विधि बताते हैं। तो क्या और जितने भी संत हैं और जितने भी ऋषि हैं या हुए हैं, क्या वो सही भक्ति विधि नहीं बताते? क्या संत रामपाल जी महाराज जी के पास ही सही भक्ति विधि है? संत रामपाल जी महाराज उस भक्ति विधि को कहाँ से लेकर आए?
संत रामपाल जी महाराज जी का प्रभाव इसलिए है क्योंकि सबसे पहली बात तो वो शास्त्रों के अनुसार बताते हैं, चाहे वो किसी भी धर्म के लोग हैं, हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई, इन सभी धर्म ग्रंथों में ये प्रमाणित है कि हम अगर उनके अनुसार, उसमें लिखी विधि के अनुसार अगर भक्ति साधना करते हैं तो हमें सुख मिलता है। हमारे देश में बहुत सारे धर्मगुरु हैं, मौलाना हैं, पादरी हैं, लेकिन ये कभी भी शास्त्रों के अनुसार नहीं बताते, ये कभी भी हमारे धर्म ग्रंथों को खोल के नहीं बताते। ये अपनी दंत कथा में बताते हैं कि हमने ऐसा सुन रखा है। वो ये कभी नहीं बताते हैं कि देखो हमारे कुरान शरीफ में ये लिखा, हमारे बाइबल में ये लिखा, हमारे गुरु ग्रंथ साहिब में ये लिखा है। संत रामपाल जी महाराज जी सबसे पहले तो वो अपने वेद, पुराण, कुरान, इनमें लिखे हुए चीज़ों को दिखा दिखा के बताते हैं कैमरे में कि देखो ये लिखा है, उसमें बताया गया है कि ऐसे करने से हमें लाभ होता है। हम आज तक जो करते आए हैं या अभी जो बाकी धर्मगुरु जो हैं वो दंत कथाओं के आधार पे बताते हैं कि ऐसा करने से ऐसा होता है, लेकिन वो शास्त्रों से नहीं बताते हैं कि देखो शास्त्रों में ऐसा लिखा है उसको करने से ऐसा होता है। तो संत रामपाल जी महाराज तो हमारे धर्म ग्रंथों के आधार पे बताते हैं, हमारी विश्वसनीयता सबसे ज़्यादा इस कारण से है।
सर, जैसे कि आपके कहने का मतलब है कि हमारी गीता जी में लिखा हुआ है कि जो पूर्ण संत होगा उसके ये लक्षण होंगे। अब हमें देखना है वो लक्षण किस में है, किस संत में है, चाहे वो संत रामपाल जी महाराज हो और चाहे वो और कोई भी संत हो। क्या ऐसा ही है?
जी हाँ सर, जैसे कि हम बिजली देखते हैं तो बिजली के तार देख के हम उसका निर्णय नहीं कर सकते हैं कि उसकी क्या है, जब तक हम उसमें बल्ब नहीं लगाएंगे। अगर बिजली की पहचान करनी है तो हमें उसके इलेक्ट्रॉनिक सामान इस्तेमाल जब करेंगे तो हमें पता चलेगा कि उसमें वोल्टेज है या नहीं है। वैसे ही हमारे धर्म ग्रंथ है, अगर हमारे धर्म ग्रंथ में कुछ बताए गए हैं कि उसकी पहचान ऐसी है तो हमें उस पहचान को ढूंढनी पड़ेगी कि उसकी वो पहचान वाला कौन है। धर्म ग्रंथ तो गुरु तो बहुत सारे हैं, लेकिन गीता अध्याय में या कुरान शरीफ में या बाइबल में या गुरु ग्रंथ साहिब में जो गुरु की पहचान लिखी है वो किस गुरु से मेल खाता है, वो उस गुरु में अगर मिलता है तो वही सच्चा गुरु है।
सर, हिंदू धर्म में तो हमने मान लिया कि गीता जी में लिखा है कि पूर्ण संत की क्या पहचान है, तो क्या कुरान शरीफ या बाइबल है उनमें भी पूर्ण संत की पहचान बताई गई है?
जी हाँ सर, चारों धर्मों के धर्म ग्रंथों में पूर्ण संत और पूर्ण गुरु की पूरी पहचान बताई गई है। लेकिन हमारे जो पादरी हैं, हमारे मौलाना, हमारे पंडित जी लोग हैं, वो अपनी बड़ाई के लिए वो कभी भी उस चीज़ को बतलाते ही नहीं है, क्योंकि इनको धन लाभ से मतलब होता है, इनको इससे मतलब नहीं है कि उनके श्रद्धालुओं को लाभ हो, इसलिए वो कभी भी इस सच्चाई को बताते ही नहीं है। आप कुरान शरीफ में पढ़ लो, सूरत फुरकानी 25 के आयत नंबर 52, 58 और 59 में लिखा हुआ है, बाइबल के उत्पत्ति ग्रंथ में लिखा हुआ है, वैसे ही गुरु ग्रंथ साहिब के कई जगहों पे लिखा हुआ है। पूर्ण गुरु की पहचान जो नानक जी ने खुद अपने मुखवाणी से बोल रखा है, उसमें भी पूर्ण गुरु की पूर्ण पहचान बता रखी है। तो आप उनको पढ़ सकते हैं और उसके अनुसार पूर्ण गुरु की खोज कर सकते हैं।
सर एक सवाल और, हमारे पास बहुत सारे सवाल आते हैं, उनमें से एक सवाल यह भी है कि कुछ लोग कहते हैं कि हम संत रामपाल जी महाराज जी का ज्ञान सुन रहे हैं, लेकिन हम संत रामपाल जी महाराज से नाम दीक्षा नहीं ले पा रहे हैं या नहीं लेना चाहते हैं, तो क्या हमें ऐसे ही लाभ हो जाएंगे?
जी नहीं सर, जैसे कि हम मैंने बिजली के बारे में बताया, आप बिजली की तार को अगर सिर्फ दूर से देखोगे तो आपको बिजली के फ़ायदे नहीं होंगे। आपको बिजली का अगर फ़ायदे लेने हैं तो बिजली का कनेक्शन लेना पड़ेगा, अपने घर तक बिजली के तारों को कनेक्शन लगवाना पड़ेगा, फिर अपने इक्विपमेंट पे उसको जुड़वाना पड़ेगा, तभी आपको उस बिजली का लाभ मिलेगा। ठीक वैसे ही संत रामपाल जी महाराज जी के सत्संग सुनने से सिर्फ आपको लाभ नहीं मिलेंगे, उनके द्वारा दी गई नाम दीक्षा को लेकर भक्ति करने से आपको लाभ मिलेंगे।
अब ये सवाल उन लोगों के द्वारा पूछा गया है जो संत रामपाल जी महाराज से नाम दीक्षा लेना चाहते हैं, उनके लिए क्या करना होगा?
जो श्रद्धालु संत रामपाल जी महाराज जी से जुड़ना चाहते हैं, सबसे पहले तो वो उनके ज्ञान को समझें, उनके द्वारा बताए गए सत्संगों को सुनें। उनके सत्संग सुनने के लिए यूट्यूब चैनल पे, टीवी चैनलों पे, Facebook पे संत रामपाल जी महाराज जी अगर आप सर्च करते हैं तो उनके सारे सत्संग, वीडियो सत्संग, ऑडियो सत्संग सब कुछ मिल जाएंगे। आप वहाँ से उनके सत्संग सुन सकते हैं, उनके ज्ञान को प्राप्त कर सकते हैं। उसमें दिए गए आश्रम के फ़ोन नंबर पे फ़ोन करके आप नामदान सेंटरों पे जाके नाम दीक्षा ले सकते हैं।
धन्यवाद सर।
धन्यवाद।
आप सुन रहे थे Jagat Guru Tatvdarshi Sant Rampal ji Maharaj के मंगल प्रवचन। अधिक जानकारी के लिए संपर्क करें।